नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है truck talks के इस नए एपिसोड में। हम हैं बेंगलोर में Excon 2022 के इस इवेंट में और हमारे सामने खड़ी है भारत के यूटिलिटी पिकअप सेगमेंट की बेताज बादशाह यानी कि mahindra bolero camper. तो आज की इस वीडियो में गाड़ी का संपूर्ण रिव्यू, संपूर्ण जानकारी, टेक्निकल स्पेसिफिकेशंस और प्राइस के बारे में इस वीडियो में हम बात करेंगे, तो वीडियो को आखिर तक जरूर देखना दोस्तों। तो दोस्तों ये रही bolero camper gold ZX। इस गाड़ी में तीन मुख्य वेरिएंट्स आते हैं। पहला है bolero camper two wheel drive, दूसरा है bolero camper four wheel drive और तीसरा जो हमारे सामने खड़ा है वो है bolero camper gold ZX। इस गाड़ी में आपको डायमंड व्हाइट और जावा ब्राउन के कलर ऑप्शंस मिल जाते हैं और आज हमारे सामने खड़ा है इस गाड़ी का जावा ब्राउन कलर। गाड़ी दिखने में काफी खूबसूरत है। आगे से देखने पर यह गाड़ी काफी एग्रेसिव लगती है। जो महिंद्रा फैमिली का जो इसमें डिजाइन थीम है सेवन स्लैट ग्रिल का, साथ ही में क्लियर लेंस हेडलैम्प्स इसमें दिए गए हैं, जिसकी बदौलत आगे से देखने पर यह गाड़ी काफी एग्रेसिव और शानदार लगती है। इसके लुक्स में और जान डाल देते हैं इसके ऊपर बनाए गए ये ग्राफिक्स। येलो और गोल्डन कलर की थीम में बनाए गए ये डिकल्स सच में काफी शानदार लगते हैं। Driver plus four seating capacity की ये गाड़ी है दोस्तों। साथ ही में पीछे के लोडिंग एरिया में आपको लगभग एक टन का पेलोड कैपेसिटी मिल जाता है। पीछे से ये गाड़ी कुछ इस प्रकार से दिखती है दोस्तों। कैंपर गोल्ड ZX का व्हील बेस है 3014 मिलीमीटर्स का। पीछे के कार्गो बॉक्स की बात करें तो उसकी लंबाई है 1481 मिलीमीटर्स और चौड़ाई है 1532 मिलीमीटर्स, यानी कि लंबाई है 4 फीट 8 इंच की और चौड़ाई है 5 फीट 5 इंच की। इस Loading Tray में आपको कैंपर गोल्ड ZX में एक टन का पेलोड कैपेसिटी मिल जाता है और साथ ही में इसके टू व्हील ड्राइव वेरिएंट में आपको 1035 kg का पेलोड कैपेसिटी मिल जाता है और अगर आप इसका फोर व्हील ड्राइव वेरिएंट लेते हो तो उसमें आपको 940 kg का पेलोड कैपेसिटी मिल जाता है। आप देख सकते हैं कुछ इस प्रकार का डाला इसमें आपको मिल जाएगा। साइड में दोनों तरफ ये जो है ये व्हील इंट्रूजन है, लेकिन कंप्लीटली फ्लैट लोडिंग सरफेस इसमें आपको लगभग मिल जाता है। कुछ इस प्रकार से इसका डोर आप खोल सकते हो एंड यहाँ पर दोनों साइड में जो लैचेस दी गई है, तो कुछ इस प्रकार से इन लैचेस को बंद करके आप पीछे के जो है बूट लिड को जो इजीली क्लोज कर सकते हैं। दोस्तों बात करें प्राइसिंग की तो मुंबई में इस वेरिएंट की यानी कि कैंपर गोल्ड ZX की एक showroom price nine lakh seventy six thousand rupees से शुरू हो जाती है। अधिक जानकारी के लिए आप आपके नजदीकी महिंद्रा के शोरूम अथवा डीलरशिप में विजिट करके इस गाड़ी के बारे में अधिक जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। इस गाड़ी में आपको महिंद्रा का जाना माना और मशहूर m2DiCR four cylinder inline ढाई लीटर का यानी कि 2523 cc का four cylinder inline direct injection turbo charge diesel BS6 engine मिल जाता है, जो इसे 75 एचपी की ताकत और 200 न्यूटन मीटर्स का तगड़ा टॉर्क प्रदान करता है। साथ ही में 5 speed manual synchromesh type gearbox, single plate dry friction type clutch के साथ दिया गया है। इसमें आपको पावर स्टीयरिंग एज स्टैंडर्ड मिल जाता है। बात करें सस्पेंशन की तो इस वेरिएंट में यानी कि bolero camper gold ZX में आपको आगे वाले एक्सल पर कॉइल स्प्रिंग सस्पेंशन मिल जाता है और पीछे वाले एक्सल पर लीफ स्प्रिंग्स यानी कि पट्टे कमाने वाला सस्पेंशन मिल जाता है। इसके टू व्हील ड्राइव और फोर व्हील ड्राइव वेरिएंट में आगे और पीछे दोनों एक्सल्स पर पट्टे कमाने वाला सस्पेंशन मिल जाएगा। अधिक कंफर्ट के लिए इस गाड़ी में hydraulic double acting telescopic shock absorbers भी दिए गए हैं। बात करें टायर साइज की तो इसमें आपको 235/75 के आर फिफ्टीन यानी कि 15 इंच के टायर्स दिए गए हैं।
इन खूबसूरत दिखने वाली व्हील कवर्स के साथ, जिसके बदौलत गाड़ी को ऊंचे स्टांस के साथ साथ बढ़िया लुक्स भी मिल जाते हैं। तो एक्सटीरियर्स की बातें हो गई है, आइए गाड़ी का इंटीरियर देखते हैं। यहाँ से हम इसका डोर जो खोल लेंगे और अंदर चलेंगे। अंदर चलने से पहले आप डोर को देख लीजिए, इस पर आपको कोई भी विंडो का जो है रोलिंग स्विच नहीं मिलेगा, क्योंकि इस गाड़ी में जो है आपको पावर विंडोज मिल जाती है। तो आइए अंदर चलते हैं, सीट पर बैठ लेते हैं। एंड फर्स्ट टाइम मैं bolero camper के अंदर जो है वो बैठ रहा हूँ। तो कुछ इस प्रकार से इसका जो है इंटीरियर है। एंड डोर लगा लेते हैं क्योंकि बाहर जो है काफ़ी शोर था। तो कुछ ऐसे इस प्रकार का जो है डिजिटल इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर आपको इसमें देखने के लिए मिल जाएगा, जो पढ़ने में काफ़ी आसान है एंड रेड कलर की वजह से रात में काफ़ी सुंदर दिखेगा। ये रहे इसके पावर विंडोज़ के स्विचेस जो बिल्कुल सेंटर में दिए गए हैं। एंड यहाँ पर आपको जो है बॉटल होल्डर्स मिल जाते हैं। आप देख सकते हैं कि दो बॉटल्स इसमें आप इजीली रख सकते हो और एक लीटर की बॉटल भी इसमें आ जाएगी। ये रहा इसका gear lever and five speed manual gear box जो इस गाड़ी में आपको मिल जाता है। गाड़ी जैसे मैंने आपको पहले बताई एक एसी मॉडल है, तो एसी के कंट्रोल जो नॉब्स है वो आपको यहाँ पर मिल जाएंगे and after market music system आपको जो इस गाड़ी में बिठा सकते हैं। ये रही इस गाड़ी की चाबी, आप देख सकते हैं फोल्डिंग की इसमें आपको मिल जाती है, तो प्रीमियमनेस का काफ़ी ख्याल रखा गया है। रिमोट से अनलॉक लॉक इस गाड़ी को आप आसानी से कर सकते हैं। कुछ इस प्रकार का इंटीरियर है, वुडन फिनिश आपको यहीं पर मिल जाती है। एंड राइट साइड में जो इस एसी के कंसोल पर आपको headlamp levelling switch, regeneration button और एक एम्प्टी स्विच दी गई है। आफ्टर मार्केट फिटिंग में आप इसको लगा सकते हैं। और ये जो बटन है एक रीजनरेशन का आपको टाइम टू टाइम जो है इसमें रीजनरेशन करवाना पड़ेगा। तो ये गाड़ी कुछ इस प्रकार का है। इसका इंटीरियर वुडन फिनिश में काफ़ी बेहतरीन और प्रीमियम लुक इसमें मिल जाता है। ये रहा इसका ग्लो बॉक्स जिसमें गाड़ी के कुछ डॉक्यूमेंट्स वगैरह रखे गए हैं। यहाँ पर आपको एक ग्रैब हैंडल मिल जाता है पैसेंजर सीट्स के लिए, यानी पैसेंजर के लिए। एंड वुडन फिनिश की वजह से काफ़ी जो है इंटीरियर लुक काफ़ी बढ़िया आता है। कैमरा पे आपको दिखेगा नहीं, लेकिन जब आप इस गाड़ी में पर्सनली बैठोगे तो ये काफ़ी बेहतर लगता है। ऊपर की ओर आपको जो है सन वाइजर्स, I R V M and जो है सीट्स दिए गए हैं। पीछे हालांकि कुछ सामान रखा गया तो हम पीछे आपको नहीं दिखा पाऊंगा। ये रहा इस गाड़ी का ब्रोशर, तो <laughs> आप ज़रूर इस ब्रोशर को जो है कंपनी के वेबसाइट से डाउनलोड करके गाड़ी के बारे में अधिक जानकारी जो है प्राप्त कर सकते हैं। बेंगलोर के Excon 2022 के इवेंट में ये गाड़ी खड़ी है जहां हम इसे कवर कर रहे हैं। यहाँ पर भी आपको कुछ नीचे स्टोरेज स्पेसेस, कॉइन्स वगैरह एटसेट्रा रखने के लिए जो है दिया गया है। नीचे आपको जो है पावर आउटलेट दिया गया है, बारह वोल्ट का पावर आउटलेट, जिसमें आप एक्सेसरीज कुछ भी जो है मतलब मोबाइल चार्जिंग इत्यादि कई सारी चीज़ें उसमें कर सकते हैं। कुछ इस प्रकार का इंटीरियर है दोस्तों, काफ़ी हैवी इसके डोर्स है, बंद करने पर जो थर्ड करके जो आवाज़ आती है काफ़ी सेटिस्फाइंग लगती है। गाड़ी के अंदर बाहर इजीली जाने के लिए चारों पैसेंजर्स को इस गाड़ी में जो है फुटस्टेप्स मिल जाते हैं। इस गाड़ी में 57 लीटर्स का डीजल फ्यूल टैंक मिल जाएगा। साथ ही में डायमेंशंस की बात करें तो इसका व्हील बेस है 3014 मिलीमीटर्स का और इसका ग्राउंड क्लियरेंस है 185 मिलीमीटर्स का, जिसकी बदौलत उबड़ खाबड़ रास्तों और ऑफ रोडिंग में ये गाड़ी काफी बढ़िया परफॉर्म करती है। गाड़ी की ओवरऑल लेंथ है 4859 मिलीमीटर्स की और ओवरऑल विड्थ है 1670 मिलीमीटर्स की। गाड़ी के इंपॉर्टेंट फीचर्स की बात करें तो इसमें आपको faux leather seats, AC vents, power steering, power windows, central locking, centre console, ELR seat belts, vehicle immobiliser, उसी के साथ साथ मोबाइल चार्जिंग पॉइंट्स जैसे फीचर्स मिल जाते हैं। इस गाड़ी पर आपको कंपनी की तरफ से तीन साल या एक लाख किलोमीटर की वारंटी भी मिल जाती है। तो दोस्तों ये थी महिंद्रा की bolero camper gold ZX। आपको ये यूटिलिटी पिकअप ट्रक कैसा लगा हमें नीचे कमेंट सेक्शन में जरूर बताना, और ऐसी गाड़ियों की वीडियोस देखने के लिए truck talks को सब्सक्राइब करना ना भूलना। मैं मिलता हूँ आपको ऐसे ही किसी खूबसूरत गाड़ी के साथ अगली वीडियो में। तब तक के लिए देखते रहिए AAA Diecast and Vlogs Truck Talks, spreading all the love about trucks. जय हिंद।